तीन नंबर है मैंने मान लिए, अब तीन नंबरों में से किन्हीं भी दो का, एनी टू ऑफ देम, कोई भी दो नंबर्स का H C F निकाल लीजिए। अब ये जो H C F आया है ये आ, फिर अगली स्टेप क्या है, find the H C F of third number and H C F obtained in step one. फिर उसने बोला है कि इस इस बी और सी का जो H C F आया है डी, मतलब जो कोई भी दो नंबर का मैं H C F निकाल रहा हूँ वो H C F और जो मेरा बचा हुआ नंबर है उन दोनों का H C F, इन दोनों का H C F निकालिए और वो H C F let us suppose आ गया ई, है ना। तो वो जो H C F आएगा वही तुम्हारा क्या है, फाइनल H C F, है ना। या फिर क्या H C F of of A B and C, ठीक है। तो ई यहाँ पर क्या हो गया, H C F of A B and C. तो और ई मैंने कैसे निकाला मैं एक बार दोबारा बता देता हूँ कि सबसे पहले जितने भी नंबर दिए हुए हैं उनमें से कोई भी दो का दो का H C F निकाल लीजिए, ठीक है। अब दो का H C F निकालिएगा तो वो जो H C F आया है और जो बचा हुआ नंबर है उस उन दोनों का H C F निकाल लो। उन दोनों का जो H C F आएगा वही क्या होगा हमारा टोटल जो हमारे जो गिवन नंबर्स है उनका फाइनल H C F, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आई हो। नेक्स्ट वीडियो में हम H C F of larger numbers पढ़ेंगे। हेलो फ्रेंड्स, तो हम ये तो जानते ही हैं कि हम छोटे नंबर्स का H C F कैसे निकालें, पर लार्जर नंबर, बड़े नंबर्स क्या आती है तो जो हमने पहले मेथड पढ़े हैं H C F निकालने के वो थोड़े डिफिकल्ट मेथड हो जाते हैं, ठीक है। तो हमें कोई नया मेथड चाहिए जो ला, जो कि लार्जर नंबर्स का H C F निकाल सके। तो वो मेथड उसके लिए अगर आप लार्जर नंबर्स का H C F निकालना चाहते हो तो ये स्टेप आप फॉलो करो, ठीक है। तो पहली स्टेप क्या है, ऑब्टेन the numbers. कोई जो नंबर है मतलब उन्हें आप देख लीजिए कि आपको किस किस नंबर का H C F निकालना है, ठीक है। अब फिर सेकंड स्टेप क्या, obtain a common factor of the given number. तो दो, जैसे कि ए और बी है, मैंने ये मान लिया दो नंबर है, ठीक है। तो अब इन, इन, इन दोनों नंबर का क्या करो, आप कॉमन फैक्टर देख लीजिए कि इन दोनों नंबर्स का कॉमन फैक्टर क्या है, ठीक है, वो आप लिख लीजिए। फिर स्टेप थ्री आती है। स्टेप थ्री क्या है, divide the numbers by the common factor obtained in step two and write the resultant quotient. तो जो आपका कॉमन फैक्टर आता है उससे डिवाइड कर दीजिए, ए को भी, जो आपके दोनों नंबर जो आपके नंबर है उन दोनों को डिवाइड कर दीजिए, ठीक है। और जो आपका क्वोशेंट आता है, क्वोशेंट क्वोशेंट ऑफ, है ना, मैं, मैं मान लेता हूँ पहले नंबर का क्वोशेंट आएगा उसको मान लेता हूँ क्वोशेंट ऑफ ए, और दूसरे नंबर का जब जब उसमें जब डिवाइड दूंगा तब जो क्वोशेंट आएगा उसको लिख देता हूँ क्वोशेंट ऑफ बी, ठीक है। तो पहले नंबर में जब उसके कॉमन कॉमन फैक्टर का जब डिवाइड दूंगा तब जो क्वेश्चन आएगा उससे मैंने ये यहाँ पर लिख दूंगा, और क्वेश्चन जो बी में सेकंड वाला नंबर है उसमें जब डिवाइड करूंगा तब जो क्वेश्चन आएगा उससे मैं यहाँ पे लिख दूंगा, ठीक है। अब आती है अगले step, obtain a common factor of the resultant quotient obtained in step three। तो अब ये जो हमारे क्वेश्चन आए ना, इनका मैं कॉमन फैक्टर निकालूंगा, इनका कॉमन फैक्टर निकालूंगा। अब अब क्या करूंगा, जैसे कि मैंने यहाँ पर इनको डिवाइड करके दोबारा क्वेश्चन लिखा था, ऐसे ही मैं आगे लिखता जाऊंगा, ठीक है। तो ऐसे ही मैं उस स्टेप को रिपीट करता जाऊंगा। अब अब उसने क्या बोला है, फाइनल स्टेप में जब मैं ऐसा रिपीट करता जाऊंगा करता जाऊंगा तो find the product of all the common divisors obtained in the above steps, this product gives the H C F of the given number. तो इस स्टेप में ये जितने भी हमारे कॉमन डिविजर्स आए हैं, है ना, जो डिवाइड करने पे करते हैं इनको, ये दोनों नंबर्स को, ये जो हमारे जितने भी कॉमन डिविजर्स आए हैं इन सबको आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। आपस में जब मल्टीप्लाई करेंगे तो जो हमारे फाइनल नंबर आएगा उससे मैं क्या बोलूँगा, H C F of given number, ठीक है। फिर भी आपको अगर ये जो मैंने समझाया अभी इसमें कुछ डाउट है तो आप अगली वीडियो जरूर देखो, उसमें एक एग्जाम्पल भी दे रहा हूँ मैं, है ना। उसमें एक हमें क्वेश्चन करेंगे इसी जो हमने स्टेप पढ़ी है इसकी हेल्प से, ठीक है। हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम जो हमने पिछली वीडियो में स्टेप्स पढ़ी थी लार्जर नंबर के एच सी एफ निकालने के लिए, उसी का एक एप्लीकेशन देखेंगे, ठीक है। तो अब हमें निकालना है H C F five one three और सेवन एट थ्री का। तो मैं जो हमने पिछले पिछले वीडियो में स्टेप्स देखी थी उन्हीं को फॉलो करूँ। तो फाइव वन थ्री और सेवन एट थ्री, ठीक है, ये दो नंबर है। तो अब इन दोनों का सबसे पहले कॉमन कॉमन फैक्टर निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करूंगा दो से। तो दो तो इन दोनों में से किसी को भी डिवाइड नहीं करता। अब क्योंकि इन इसका सम जो है five six six plus three nine, nine क्या है थ्री से डिविजिबल है, तो फाइव वन थ्री क्या है थ्री से डिविजिबल, और ये भी क्या है थ्री से डिविजिबल। तो इन दोनों का कॉमन फैक्टर क्या हो गया, इन दोनों का कॉमन फैक्टर क्या हो गया थ्री, ठीक है। तो मैं इन्हें थ्री से डिवाइड कर देता हूँ। तो अब थ्री से डिवाइड करूंगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, इनका क्वेश्चन क्या आ जाएगा थ्री वन थ्री सेवन और थ्री वन जा थ्री, ठीक है। और यहाँ पर थ्री टू जा सिक्स, वन थ्री सिक्स वन, ठीक है। तो ये क्या जाएगा टू सिक्स वन। अब आ, ये इनको डिवाइड करने पर क्या आया वन सेवन वन और टू सिक्स वन, ठीक है। अब इसके बाद में हमने क्या स्टेप पढ़ी थी पिछली वीडियो में कि इन्हें इसी जो हमने फाइव वन थ्री और सेवन एट थ्री के साथ किया है वही हम इन दोनों के साथ करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम इनका कॉमन फैक्टर निकालेंगे, है ना। तो इनका कॉमन फैक्टर क्या होगा, टू तो हो नहीं सकता क्योंकि इनका लास्ट डिजिट इवन नहीं है, है ना। और जो आ, अब हम और, और क्या हो सकता है थ्री। अब इसका सम भी थ्री से डिविजिबल है और इसके डिजिट का सम भी थ्री से डिविजिबल है, तो इसका कॉमन फैक्टर क्या हो गया इसका कॉमन फैक्टर हो गया थ्री, है ना। तो अब मैं क्या करूँगा, थ्री से डिवाइड दे दूंगा। तो अब थ्री से डिवाइड दूंगा तो क्या आएगा यहाँ पे, थ्री फाइव जा और थ्री सेवन जा, कॉमा, और ये एट थ्री जा एंड थ्री सेवन जा, ठीक है। तो ये आ गया थ्री से डिवाइड करने पर। अब आ, अब मैं दोबारा वही स्टेप रिपीट करूंगा, ठीक है। तो फाइव फाइव और सेवन, फाइव फिफ्टी सेवन टू से डिविजिबल नहीं, नहीं है और एट्टी सेवन भी टू से डिविजिबल नहीं है। और थ्री थ्री से बात करें तो थ्री से ये भी डिविजिबल है और ये भी डिविजिबल है, तो इन दोनों का कॉमन फैक्टर क्या आ गया, इन दोनों का कॉमन फैक्टर आ गया थ्री। दोबारा मैं थ्री से डिवाइड दे दूंगा, थ्री से डिवाइड दूंगा तो यहाँ पर क्या आएगा नाइनटीन और ये थ्री टू ट्वेंटी नाइन आ जाएगा, ठीक है। अब नाइनटीन और ट्वेंटी नाइन में कॉमन फैक्टर क्या होगा, इन दोनों में कॉमन फैक्टर नहीं है, नहीं है, इन दोनों में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, तो हम यहीं पे स्टॉप हो जाएंगे, यहीं पे रुक जाएंगे, ठीक है। तो और अब तक जितने भी हमारे ये जो आ, आ, हमारे कॉमन डिवीजर आए हैं इनको क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। तो कॉमन डिवीजर आए हैं three into three into three, तो ये क्या होगा ट्वेंटी सेवन, और यही हमारा क्या होगा H C F. तो twenty seven is the H C F of three one three and seven eight three. तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट वीडियो में हम H C F के एप्लीकेशन डिस्कस करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, तो अब तक हमने H C F के बारे में पढ़ा है पूरी तरह से। आ, तो H C F की काफ़ी प्रॉपर्टीज़ भी पढ़ी है और H C F larger numbers पे कैसे निकालते हैं ये सब, इस सब के तरीके भी पढ़े हैं, ठीक है। पर अब हम अब जो, अब जो आने वाली वीडियोज़ है अब उनमें हम H C F का प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स पे देखेंगे कि H C F के हेल्प से प्रैक्टिक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स कैसे सॉल्व करी जा सकती है, ठीक है। अब ये पढ़ेंगे हम नेक्स्ट वीडियोस में। आने वाली जितनी भी वीडियोस होंगी उनमें हम एप्लीकेशन ऑफ H C F पढ़ेंगे प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स में, और ये वीडियो सिर्फ उसी के लिए एक इंट्रोडक्टरी वीडियो है, ठीक है। तो अगली वीडियो से application of H C F start हो जाएगा।
In this question, find the largest number which divides two forty-five and one hundred twenty-nine, leaving remainder five in each case. Okay, so means वो हमें नंबर फाइंड आउट करना है। So two forty-five को two forty-five को क्या कैसे ले सकते हैं हम कि which when divide by number, suppose that number is n, so n a plus five times and one zero two nine equals to n b plus five, ऐसे ले सकते हैं। ओके, तो यहाँ से एन ए किसके इक्वल आ गया, two forty-five minus five is two forty equal to N A. Okay, and one one thousand twenty-nine minus five is one thousand one thousand twenty four equals to N B. So हमें वो नंबर n find out करना है, the largest number which divides by which divides number two hundred forty five and one thousand twenty nine leaving remainder five. So n find out करें, n के लिए क्या होगा, n क्या हो जाएगा, n is the H C F of both numbers, one H C F of these two numbers. So H C F of two forty and one zero two four is okay. So यहाँ से हम टू फोर्टी को कैसे लिख सकते हैं, टू फोर्टी के क्या फैक्टर्स होते हैं। सो हम सबसे पहले फैक्टर्स लिखेंगे। सो टू फोर्टी को हम लिख सकते हैं टू पावर फोर इंटू में थ्री इंटू में five, this one is the two forty, and one zero two four this one is equals to this one equals to two power ten, two power ten. So in in numbers में से H C F क्या गया, कॉमन क्या गया, is two power four. So H C F is H C F of two forty and one zero two four क्या आ गया, equals to two power four which is equal to sixteen. So n क्या आ गया, n is the H C F which is equal to sixteen. So sixteen is the number that divides number two hundred forty five and one thousand twenty nine leaves leaving remainder five in each case. Okay, so क्या आ गया वो number is largest number is sixteen. वो क्या होगा, H C F of these two numbers, इनका H C F होगा इन these two numbers का। Okay, so this is the answer for this question. क्योंकि लार्जेस्ट नंबर पूछा है तो लार्जेस्ट नंबर क्या होता है, H C F होता है। ओके, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, तो लार्जेस्ट नंबर के लिए हमें H C F ही फाइंड आउट करना पड़ेगा उसका।
ठीक है, तो इसमें क्या लिखा है, find the largest number that will divide this these numbers leaving remainder seven, eleven and fifteen. ठीक है, तो जो रिमाइंडर इसमें दिए हैं अगर हम उस हम उस नंबर में सब्ट्रैक्ट कर दें तो जो नंबर होगा वो उसे परफेक्टली डिवाइड करेगा। ठीक है, तो मेरा नंबर क्या है, यहाँ मेरा एन वन है, एन वन है थ्री नाइन्टी एट माइनस जो रिमाइंडर मैं निकाल दूंगा that is seven, तो एन वन मेरा आएगा थ्री नाइन्टी वन, इसको ये परफेक्टली डिवाइड करेगा विद विद जीरो रिमाइंडर। ठीक है, एन टू मेरा क्या आएगा, एन टू मेरा आएगा four thirty six minus remainder कितना इलेवन। ठीक है, तो ये हो जाएगा फोर ट्वेंटी फाइव। और एन थ्री कितना आएगा, एन थ्री आएगा five forty two minus fifteen that is five twenty seven. ठीक है, तो अब इसमें क्या करेंगे, अब मैं इसमें, ठीक है, तो अब इसको देखेंगे हम एन वन को मैं क्या लिख सकता हूँ, N one is three ninety one, इसको मैं इसका प्राइम फैक्टराइजेशन कर दूंगा तो ये हो जाएगा ट्वेंटी थ्री इंटू सेवनटीन। ठीक है, एन टू क्या हो जाएगा, एन टू हो जाएगा मेरा four twenty five which is seventeen into five into five. ठीक है, और एन थ्री मेरा क्या हो जाएगा, एन थ्री मेरा हो जाएगा five twenty seven which is thirty one into seventeen. ठीक है, तो जो इनमें सबसे हाईएस्ट इसका जो H C F होगा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर इन तीनों नंबर्स का, वही नंबर वही लार्जेस्ट नंबर होगा जो जो इनसे डिवाइड करने पर मुझे जीरो रिमाइंडर दे। ठीक है, तो इनमें लार्ज इनमें H C F क्या है इसका, इसमें अगर हम कॉमन नंबर देखें तो सेवनटीन हमें सिर्फ कॉमन नंबर मिलता है, ठीक है। तो हम, हमारा इसका हमारा आंसर हो जाएगा सेवनटीन, ठीक है, लार्जेस्ट नंबर हो जाएगा सेवनटीन।
हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं हमारा बहुत ही अगला important topic lowest common multiple. ठीक है, लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल, इसको मैं क्या भी बोलता हूँ, इसको मैं एल सी एम भी बोलते हैं शॉर्ट में। ठीक है, और ज़्यादातर एल सी एम ही बोलते हैं। आ, तो एल सी एम की डेफिनेशन क्या है, इसकी डेफिनेशन है lowest common multiple L C M is a number is the है ना is is the smallest is the smallest common common multiple of any numbers. ठीक है, तो बेसिकली जो लोएस्ट कॉमन मल्टीपल होता है, ये अगर हमें दो नंबर दिए हुए हैं तो उनके जो भी कॉमन मल्टीपल्स होंगे उनके जो भी कॉमन मल्टीपल्स होंगे उनमें सबसे स्मॉलेस्ट जो नंबर होगा वही क्या है हमारा एल सी एम। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए मल्टीपल ऑफ एट। ठीक है, अच्छा मतलब मुझे आठ और बारह इन दोनों का एल सी एम निकालना है, इन दोनों का एल सी एम निकालना है। तो सबसे पहले मैं मल्टीपल ऑफ एट निकालूंगा, मल्टीपल्स ऑफ एट। तो एट के मल्टीपल क्या क्या होंगे, एट के मल्टीपल होंगे आठ, सोलह, चौबीस, है ना, बत्तीस, ठीक है, ऐसे सो ऑन चलते जाएंगे। और मल्टीपल ऑफ बारह क्या होंगे, मल्टीपल ऑफ बारह, मल्टीपल ऑफ ट्वेल्व, ये ट्वेल्व है, मल्टीपल ऑफ ट्वेल्व है ना, ट्वेल्व क्या होंगे, twelve, twenty four, thirty six, forty eight and so on. ठीक है, तो इनमें से कॉमन कॉमन मल्टीपल कौन कौन से होंगे, इनमें से कॉमन मल्टीपल होंगे, जो कॉमन मल्टीपल होंगे हमारे ट्वेंटी फोर, फोर्टी एट, है ना, ये ट्वेंटी फोर यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, फोर्टी एट यहाँ पे भी है और इसमें भी आएगा आगे, है ना, और सेवेंटी टू भी है कॉमन। ठीक है, ऐसे ही आगे तक की जो सीरीज है, है ना, तो इसमें जो ये हमारे कॉमन मल्टीपल है इनमें सबसे स्मॉलेस्ट कौन सा है, ठीक है, इनमें सबसे स्मॉलेस्ट चाहिए हमको, सबसे स्मॉलेस्ट कौन सा है, ट्वेंटी फोर। तो फिर जो नंबर है हमारे एट और ट्वेल्व, उनका क्या हो गया L C M twenty four. Twenty four is L C M of eight and twelve. ठीक है, तो I hope आपको ये एल सी एम की डेफिनेशन समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट वीडियो में हम प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड पढ़ेंगे एल सी एम फाइंड करने के लिए।
हेलो, आज इस क्वेश्चन में हमें बोला है कि हमें प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड को एक्सप्लेन करना है, ठीक है। तो अब सबसे पहले हम समझते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड कैसे यूज़ होता है, किन किन नंबर्स के लिए यूज़ होता है, इस तरीके से, ठीक है। तो प्राइम फैक्टराइजेशन मतलब क्या होता है कि कोई भी अगर मेरे पास नंबर है, let us से हंड्रेड, ठीक है, तो मेरे को इसे कैसे एक्सप्रेस करना है in the form of multiplication of prime numbers, ठीक है। तो हंड्रेड को मैं ऐसे लिखना है कि प्राइम नंबर्स के मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में लिख सकूं, ठीक है। तो अब आप देख सकते हैं इसका अगर मैं लिखूँ तो क्या आ जाएगा, two into two into five into five. ये क्या है, प्राइम फैक्टराइजेशन की मल्टीप्लिकेशन है। वरना कहने को मैं इसे क्या लिख सकती हूँ, ट्वेंटी फाइव इंटू फोर, लेकिन ये दोनों क्या है, प्राइम नंबर्स नहीं है। इनको अगर मैं और डिस्ट्रीब्यूट करूंगी तो मेरे पास क्या आ जाएगा, ये नंबर्स। तो ये क्या आ गया, two into two into two five into five is मेरी इसकी प्राइम फैक्टराइजेशन। अब आते हैं हम उसके मेथड पे कि हम ये सॉल्व कैसे करते हैं। तो इसके लिए हम क्या मेथड यूज करते हैं, एल सी एम मेथड। तो एल सी एम मेथड में क्या होता है, जो सबसे छोटा प्राइम नंबर जो जिससे डिविजिबल हो हम वो लेंगे। सबसे छोटा कौन सा प्राइम नंबर है इससे जो डिविजिबल कर जाए, इसे डिवाइड कर जाए, टू। तो टू से करेंगे तो फिफ्टी आ गया। Similarly again two twenty five. अब ये टू से नहीं होगा, क्या थ्री से होगा? नहीं, थ्री के बाद next prime number is five, five से होगा, हाँ। तो ये क्या आ गया इनमें फाइव। तो आप देख सकते हैं ये क्या आ गई मेरे पास इसकी प्राइम फैक्टराइजेशन। इस तरीके से आप किसी भी नंबर की प्राइम फैक्टराइजेशन निकाल सकते हैं with the method of L C M. I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा। Thank you.
तो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं common division method to find L C M, ठीक है। तो कॉमन डिवीजन मेथड में स्टेप्स है, तो पहली स्टेप क्या है, arrange the given numbers in a row separated by commas, ठीक है। जो जो भी आपको नंबर है जिनका एल सी एम निकालना है उन्हें कॉमा से सेपरेट करके लिख दीजिए, ठीक है। जैसे कि मेरे को आठ और बारह का एल सी एम निकालना है तो मैंने लिख दिया कि मुझे आठ और बारह का एल सी एम निकालना है। Step two, obtain a number which divides exactly at least two of the given numbers. तो ऐसा नंबर लो जो कम से कम दोनों को, ऐसा छोटा सा सबसे छोटा नंबर लो जो दोनों को क्या करता हूँ, डिवाइड करता हूँ, ठीक है। फिर step three, divide the number which are divisible by the number chosen in step two and write the quotient just below them, ठीक है। तो जो हमने इनको डिवाइड करके जो नंबर आया है, ठीक है, तो ए, आ, जैसे कि ये मैंने एट और ट्वेल्व मान लिए, तो ये सबसे छोटा नंबर कौन सा होगा डिवाइड करने वाला, टू। तो इसको डिवाइड करने पर क्या क्या नंबर आएगा, फोर, एट को डिवाइड करने पर और ट्वेल्व को डिवाइड करने पर सिक्स, ठीक है। वो उसने बोला है कि divide the number which are divisible by the number chosen in step two. तो ये जो हमारे डिवाइड करने पर ये जो नंबर आए हैं फोर और सिक्स, इनको भी हम क्या करते हैं, डिवाइड कर दें, है ना।
और फिर क्वोशेंट क्या कर दे, आ, नीचे उसके नीचे लिख दे, ठीक है। अब carry forward the numbers which are not divisible, और जो नंबर डिविजिबल नहीं है उसे हम आगे बढ़ाते जाए, अगर इनमें से कोई नंबर डिविजिबल ना हो उसे आगे बढ़ाते जाए, ठीक है। तो repeat step two and three till no two of the given numbers are divisible by the same numbers, ठीक है। मतलब स्टेप टू और स्टेप थ्री रिपीट करते जाओ जब तक इन दोनों में से कोई भी नंबर किसी एक नंबर से, मतलब दोनों नंबर डिविजिबल ना हो जाए, ठीक है। और find the product of the divisor, तो यू जितने भी हमारे यहाँ पर डिवीजर आएंगे इन सब का प्रोडक्ट कर दो, और जो प्रोडक्ट करने पर जो हमारा नंबर आएगा वो क्या हो जाएगा, L C M of the given number, ठीक है। तो I hope आपको कॉमन डिवीजर मेथड समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम एल सी एम के कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, तो हमारा क्वेश्चन है determine the lowest natural number in which when divided by sixteen, twenty eight, forty, seventy seven leaves a remainder eight in each case, ठीक है। तो मुझे ऐसा सबसे छोटा नंबर फाइंड करना है जिनमें मैं इन नंबर्स का डिवाइड करूं तो सब में क्या करें, आठ का रिमाइंडर रिमाइंडर बचे, ठीक है। तो ऐसा नंबर मुझे फाइंड करना है। तो ऐसा नंबर ऐसा क्वेश्चन जब हो तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको इन नंबर्स का एल सी एम निकालना है, ठीक है। तो अब एल सी एम क्यों निकाल रहे हैं हम इनका, क्योंकि एल सी एम का मतलब क्या होता है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल, है ना। तो अब ये जो हमें ऐसा नंबर निकालना है, ऐसा सबसे छोटा नंबर निकालेंगे सबसे पहले तो हम, कि जो इन सबसे क्या हो, डिवाइड हो, है ना। तो वो नंबर क्या होगा, इन सब का एल सी एम, है ना। क्योंकि एल सी एम क्या होता है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल, इन सब का सबसे छोटा मल्टीपल, है ना, वो क्या होता है, एल सी एम। और फिर हम उसमें नंबर में क्या करेंगे, आठ जोड़ देंगे। क्यों? क्योंकि उस उस नंबर में क्या आ रहा है, हर बार आठ का रिमाइंडर आ रहा है। तो फिर जब मैं उस नंबर में डिवाइड कर दूंगा तो हर बार क्या आएगा, आएगा इस नंबरों से आठ का रिमाइंडर, है ना। तो इस प्रोसेस को आप बिल्कुल ध्यान से देखिए। ऐसा क्वेश्चन जब भी आए, ऐसे क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं, और ऐसे क्वेश्चन जब भी आए तो आप इसी तरीके को फॉलो करना, तो आपका क्वेश्चन हो जाएगा। सबसे पहले आपको इन सब नंबर का क्या लेना पड़ेगा, एल सी एम, है ना, इन सब का एल सी एम निकालना पड़ेगा। तो इन सब में आ, किसका डिवाइड, तो अब सबसे पहले मैं क्या करूंगा, दो दो से एल सी एम लूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा एट, यहाँ पर फोर्टीन और यहाँ पर ट्वेंटी, और ये क्या रह जाएगा, एज it is ऐसे रह जाएगा, है ना। अब इसमें दोबारा मैं दो आ, दो का डिवाइड दे सकता हूँ, तो यहाँ पर दो का डिवाइड दूंगा, क्या आएगा four comma seven comma ten, और ये ऐसे कैसे आ जाएगा सेवेंटी सेवन, ठीक है। आ, अब दोबारा मैं इसमें टू का डिवाइड दे सकता हूँ, क्या आएगा two comma seven comma five और ये सेवेंटी सेवन रह जाएगा, ठीक है। अब टू का डिवाइड नहीं जाएगा एक से ज़्यादा नंबर में, आ, तो अब मैं क्या करूँगा, इसमें सेवन का डिवाइड सेवन में भी जाएगा और सेवेंटी सेवन में भी जा रहा है, है ना। तो अब मैं यहाँ पर सेवन का डिवाइड दूंगा तो ये क्या हो जाएगा टू, सेवन का डिवाइड सेवन में दूंगा वन, फाइव, और यहाँ पर क्या आ जाएगा इलेवन, ठीक है। तो अब अब जो इसका एल सी एम है, है ना, अब इन नंबर्स का L C M of sixteen, twenty eight, forty, seventy seven would be, Would be two into two into two into seven into two into one into five into eleven, ठीक है। ये कितना हो जाएगा हमारा two time two eight, eight seven fifty six, fifty six two five ten eleven, six one six zero, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा six one zero six zero इन सब का एल सी एम। अब सिक्स वन सिक्स जीरो ऐसा नंबर, ऐसा सबसे छोटा नंबर है जिसमें इन सब का डिवाइड चला जाएगा, लेकिन मुझे कौन सा नंबर चाहिए जिसमें आठ का रिमाइंडर बचता हो। तो मैं क्या करूंगा, इस नंबर में आठ जोड़ दूंगा। क्यों? क्योंकि आ, हम क्वेश्चन ने क्या बोला है कि आठ का रिमाइंडर बचना चाहिए, ठीक है। तो अब ये नंबर हमारा क्या आ जाएगा सिक्स वन सिक्स एट। अब सिक्स वन सिक्स एट ऐसा सबसे छोटा नंबर है जिसमें अब, अब आप डिवाइड करोगे तो सब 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 इन सब नंबर्स डिवाइड करोगे तो सबका रिमाइंडर क्या आएगा, आठ आएगा हर केस में, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो समझ में आई हो। नेक्स्ट वीडियो में हम एल सी एम से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट डिस्कशन करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट डिस्कस करने वाले हैं। वो क्या है, if A and B are two whole numbers, है ना, ए और बी दो होल नंबर्स है, such that Q is the quotient and R is the remainder when A is divided by B, ठीक है। तो ए और बी, सबसे पहले आप ये ध्यान दीजिए कि जो ए और बी है वो दो होल नंबर है, है ना, दो होल नंबर है। आ, और फिर वो क्या बोल रहा है कि that Q is the quotient and R is the remainder. जब मैं ए को ए ए को बी से डिवाइड कर रहा हूँ करता हूँ तो फिर जो क्वोशेंट आता है वो मैंने क्या मान लिया क्यू, और जो रिमाइंडर आता है वो मैंने क्या मान लिया आर। आ, तो फिर है ना, तो फिर ये दोनों प्रॉपर्टी होंगी फॉलो। तो पहली प्रॉपर्टी है the least number that should be subtracted from A so that so that B divides the difference exactly equal to R. तो इसका मतलब ये है uh, जैसे कि ये ए नंबर है, है ना, ये बी है, और फिर इसमें क्वेश्चन क्या रहा है क्यू, और यहाँ पर क्या बचा है रिमाइंडर are बच रहा है, है ना। आ, तो मैं आ, ऐसा क्या नंबर सब्ट्रैक्ट करूं ए में से कि जो नंबर है बी बी है वो पूरी तरह डिवाइड करे, मतलब जो रिमाइंडर है आ रहा है यहाँ पर आर, इसकी जगह क्या है जीरो। तो फिर जो सबसे छोटा नंबर होगा जो ए को डिवाइड, जो इन इनके डिफरेंस को डिवाइड करे, ए माइनस जो मैं आर करूंगा, जब मैं ए में से are subtract कर दूंगा तो जो हमारा नंबर आएगा, है ना, तो जब जो बी होगा वो उसको एग्जैक्टली डिवाइड करेगा, ठीक है। तो ये सबसे छोटा नंबर होगा, सबसे छोटा नंबर are, मतलब ऐसा क्या नंबर सब्ट्रैक्ट करूं मैं ए में से कि बी उसे डिवाइड करे, तो और वो नंबर क्या होना चाहिए, लीस्ट नंबर होना चाहिए, सबसे छोटा नंबर होना चाहिए। तो वो नंबर क्या हुआ आर, जहाँ पर आर क्या है हमारा रिमाइंडर जब मैं उसे डिवाइड करता हूँ, ठीक है। अच्छा, अगली प्रॉपर्टी है हमारी the least number that should be added so to A so that B divides the sum exactly equal to B minus R. तो ठीक है, आ, तो सबसे छोटा नंबर जो ऐड किया जाए ए में ए में सच that कि जो बी बी जो है हमारा वो, वो जो समीशन आएगा ए जो हमारा समीशन आएगा वो उसे उसे डिवाइड करे, वो नंबर क्या है बी माइनस are, ठीक है।
तो मैं b minus are ऐसा सबसे छोटा नंबर है जिसे अगर मैं a में ऐड करूं, है ना, a में अगर ऐड करूं तो और फिर b से डिवाइड दूं तो वो एग्जैक्टली पूरा पूरा डिवाइड चला जाएगा, है ना। तो ऐसा ये सबसे छोटा नंबर है। तो I hope आपको प्रॉपर्टी समझ में आ गई होगी। अगली वीडियो में हम H C F और L C M से रिलेटेड कुछ प्रॉपर्टी डिस्कस करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट डिस्कस करने वाले हैं। वो क्या है, if A and B are two whole numbers, है ना, ए और बी दो होल नंबर्स है, such that Q is the quotient and R is the remainder when A is divided by B, ठीक है। तो ए और बी, सबसे पहले आप ये ध्यान दीजिए कि जो ए और बी है वो दो होल नंबर है, है ना, दो होल नंबर है। आ, और फिर वो क्या बोल रहा है कि that Q is the quotient and R is the remainder. जब मैं ए को ए ए को बी से डिवाइड कर रहा हूँ करता हूँ तो फिर जो क्वोशेंट आता है वो मैंने क्या मान लिया Q, और जो रिमाइंडर आता है वो मैंने क्या मान लिया R। आ, तो फिर है ना, तो फिर ये दोनों प्रॉपर्टी होंगी फॉलो। तो पहली प्रॉपर्टी है the least number that should be subtracted from A so that so that B divides the difference exactly equal to R. तो इसका मतलब ये है uh, जैसे कि ये ए नंबर है, है ना, ये बी है, और फिर इसमें क्वोशेंट क्या रहा है Q, और यहाँ पर क्या बचा है रिमाइंडर are बच रहा है, है ना। आ, तो मैं आ, ऐसा क्या नंबर सब्ट्रैक्ट करूं ए में से कि जो नंबर है बी बी है वो पूरी तरह डिवाइड करे, मतलब जो रिमाइंडर है आ रहा है यहाँ पर आर, इसकी जगह क्या है जीरो। तो फिर जो सबसे छोटा नंबर होगा जो ए को डिवाइड, जो इन इनके डिफरेंस को डिवाइड करे, ए माइनस जो मैं आर करूंगा, जब मैं ए में से are subtract कर दूंगा तो जो हमारा नंबर आएगा, है ना, तो जब जो बी होगा वो उसको एग्जैक्टली डिवाइड करेगा, ठीक है। तो ये सबसे छोटा नंबर होगा, सबसे छोटा नंबर are, मतलब ऐसा क्या नंबर सब्ट्रैक्ट करूं मैं ए में से कि बी उसे डिवाइड करे, तो और वो नंबर क्या होना चाहिए, लीस्ट नंबर होना चाहिए, सबसे छोटा नंबर होना चाहिए। तो वो नंबर क्या हुआ आर, जहाँ पर आर क्या है हमारा रिमाइंडर जब मैं उसे डिवाइड करता हूँ, ठीक है। अच्छा, अगली प्रॉपर्टी हमारी the least number that should be added so to A so that B divides the sum exactly equal to B minus R. तो ठीक है, आ, तो सबसे छोटा नंबर जो ऐड किया जाए ए में ए में सच that कि जो बी बी जो है हमारा वो, वो जो समेशन आएगा ए जो हमारा समेशन आएगा वो उसे उसे डिवाइड करे, वो नंबर क्या है बी माइनस are, ठीक है। तो मैं b minus are ऐसा सबसे छोटा नंबर है जिसे अगर मैं ए में ऐड करूं, है ना, ए में अगर ऐड करूं तो और फिर बी से डिवाइड दूं तो वो एग्जैक्टली पूरा पूरा डिवाइड चला जाएगा, है ना। तो ऐसा ये सबसे छोटा नंबर है। तो I hope आपको प्रॉपर्टी समझ में आ गई होगी। अगली वीडियो में हम H C F और L C M से रिलेटेड कुछ प्रॉपर्टी डिस्कस करेंगे।
हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट डिस्कस करने वाले हैं। वो क्या है, if A and B are two whole numbers, है ना, ए और बी दो होल नंबर्स है, such that Q is the quotient and R is the remainder when A is divided by B, ठीक है। तो ए और बी, सबसे पहले आप ये ध्यान दीजिए कि जो ए और बी है वो दो होल नंबर है, है ना, दो होल नंबर है। आ, और फिर वो क्या बोल रहा है कि that Q is the quotient and R is the remainder. जब मैं ए को ए ए को बी से डिवाइड कर रहा हूँ करता हूँ तो फिर जो क्वोशेंट आता है वो मैंने क्या मान लिया Q, और जो रिमाइंडर आता है वो मैंने क्या मान लिया R। आ, तो फिर है ना, तो फिर ये दोनों प्रॉपर्टी होंगी फॉलो। तो पहली प्रॉपर्टी है the least number that should be subtracted from A so that so that B divides the difference exactly equal to R. तो इसका मतलब ये है uh, जैसे कि ये ए नंबर है, है ना, ये बी है, और फिर इसमें क्वोशेंट क्या रहा है Q, और यहाँ पर क्या बचा है रिमाइंडर are बच रहा है, है ना। आ, तो मैं आ, ऐसा क्या नंबर सब्ट्रैक्ट करूं ए में से कि जो नंबर है बी बी है वो पूरी तरह डिवाइड करे, मतलब जो रिमाइंडर है आ रहा है यहाँ पर आर, इसकी जगह क्या है जीरो। तो फिर जो सबसे छोटा नंबर होगा जो ए को डिवाइड, जो इन इनके डिफरेंस को डिवाइड करे, ए माइनस जो मैं आर करूंगा, जब मैं ए में से are subtract कर दूंगा तो जो हमारा नंबर आएगा, है ना, तो जब जो बी होगा वो उसको एग्जैक्टली डिवाइड करेगा, ठीक है। तो ये सबसे छोटा नंबर होगा, सबसे छोटा नंबर are, मतलब ऐसा क्या नंबर सब्ट्रैक्ट करूं मैं ए में से कि बी उसे डिवाइड करे, तो और वो नंबर क्या होना चाहिए, लीस्ट नंबर होना चाहिए, सबसे छोटा नंबर होना चाहिए। तो वो नंबर क्या हुआ आर, जहां पर आर क्या है हमारा रिमाइंडर जब मैं उसे डिवाइड करता हूँ, ठीक है। अच्छा, अगली प्रॉपर्टी हमारी the least number that should be added so to A so that B divides the sum exactly equal to B minus R. तो ठीक है, आ, तो सबसे छोटा नंबर जो ऐड किया जाए ए में ए में सच that कि जो बी बी जो है हमारा वो, वो जो समेशन आएगा ए, जो हमारा समेशन आएगा वो उसे उसे डिवाइड करे, वो नंबर क्या है बी माइनस are, ठीक है। तो मैं बी माइनस are ऐसा सबसे छोटा नंबर है जिसे अगर मैं ए में ऐड करूं, है ना, ए में अगर ऐड करूं तो और फिर बी से डिवाइड दूं तो वो एग्जैक्टली पूरा पूरा डिवाइड चला जाएगा, है ना। तो ऐसा ये सबसे छोटा नंबर है। तो I hope आपको प्रॉपर्टी समझ में आ गई होगी। अगली वीडियो में हम H C F और एल सी एम से रिलेटेड कुछ प्रॉपर्टी डिस्कस करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम H C F और एल सी एम से रिलेटेड कुछ प्रॉपर्टीज पढ़ने वाले हैं ना। तो पहली प्रॉपर्टी है the H C F of given number. The H C F of given number is not greater than any of the number. जो जो हमारा H C F होता है वो कभी उन नंबर से बड़ा नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास कोई दो नंबर है ए और बी, अब उन्हें मुझे इनका H C F निकालना है, है ना। इनका H C F क्या आया सी। तो ये जो सी है हमारा ये क्या होगा हमेशा, ये जो सी है हमारा ये हमेशा इनसे less less than equal to होगा। C would be always less than equal to A B, है ना। आ, क्यों, इसका कारण क्या है, क्योंकि इसका कारण इसके नाम में ही छुपा हुआ है। जैसे कि H C F की फुल फॉर्म क्या होती है, हाईएस्ट कॉमन factor. H C F की फुल फॉर्म होती है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। और हम जानते हैं कोई भी नंबर हो उसका फैक्टर जो होता है, उसका फैक्टर होता है वो कभी उससे बड़ा नहीं हो सकता। तो ए और बी का आ, कोई और ये जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है ये भी तो एक तरह का फैक्टर ही है, ये एक स्पेशल टाइप का फैक्टर है। तो ये भी क्या होगा, कभी इन नंबरों से कभी क्या नहीं होगा, बड़ा नहीं होगा, हमेशा ये छोटा ही होगा। अच्छा, अब आ जाते हैं अगली प्रॉपर्टी पर, वो क्या है, the L C M of given number is not less than any of the given number. ठीक है, तो जैसे कि ए और बी मेरे दो नंबर है और उनका एल सी एम क्या है, सी। तो इस प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग जो सी जो है वो हमेशा क्या होगा, greater than equal to A और बी, मतलब वो इससे कभी छोटा नहीं हो सकता। इसका इसका रीजन क्या है, इसका रीजन इसके नाम में ही छुपा हुआ है। इसकी एल सी एम की फुल फॉर्म क्या होती है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। तो एल सी एम क्या होता है, एक तरह का मल्टीपल ही तो होता है। और हम जानते हैं किसी भी नंबर का जो मल्टीपल है वो उससे कभी छोटा नहीं हो सकता, वो हमेशा उसके ग्रेटर देन इक्वल टू होता है। ठीक है, तो सी जो हमारे ये एल सी एम सी आया है ये भी तो एक तरह का स्पेशल मल्टीपल ही तो है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल एक तरह का स्पेशल मल्टीपल है। तो ये नंबर भी क्या होगा, इससे हमेशा ग्रेटर देन इक्वल टू। अब आ जाते हैं हम अगली प्रॉपर्टी पर, वो क्या है, H C F of two coprime number is one, है ना। H C F of two coprime number is one, दो कोप्राइम नंबर का जो एच सी एफ होता है वो क्या होता है, वन। तो ये स्टेटमेंट तो है, हाँ, आपके समझ में आ ही गई होगी। क्यों? क्योंकि कोप्राइम नंबर्स की डेफिनेशन ही क्या होती है आ, कि no other no other common factor common factor ऐसे नंबर जिनके बीच में कोई भी no other common factor than one, है ना। तो एक के अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर ना हो, है ना। तो ऐसे नंबर को ऐसे नंबर को नंबर क्या होता है, कोप्राइम। तो अब एक के अलावा कोई कॉमन फैक्टर ही नहीं है तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या होगा, वन ही तो होगा। मतलब इकलौता कॉमन फैक्टर क्या है, वन। तो यही क्या होगा, हाईएस्ट, यही लोएस्ट, सब चीज यही होगा। तो एच सी एफ क्या होगा इनका, वन। अच्छा, अब आ जाते हैं लास्ट प्रॉपर्टी पर, ये क्या है, L C M of two or more coprime number is equal to their product. तो दो या दो से ज्यादा कोप्राइम नंबर्स का जो एल सी एम होता है वो क्या होता है, उनके प्रोडक्ट के बराबर। तो दो कोप्राइम नंबर है तो उनका जो एल सी एम है वो हमेशा क्या होगा, आ, उनके दोनों का मल्टीपल। जैसे कि दो और तीन है, अब ये दोनों क्या है, ये क्या है, कोप्राइम है। तो इनका एल सी एम क्या होगा, इनका एल सी एम होगा two into three equal to six. Six जो है ये क्या होगा इनका least common multiple. For example fourteen और थर्टी थ्री है, ये दो नंबर क्या है, कोप्राइम है, है ना। अब इनका जो एल सी एम होगा वो क्या होगा, फोर्टीन इंटू थर्टी थ्री, है ना, और ये क्या आएगा फोर सिक्सटी टू। ठीक है, ये क्या आएगा इनका एल सी एम। आ, तो ये होगी लास्ट प्रॉपर्टी हमारी। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम आ, ऐसी ही कुछ और प्रॉपर्टीज पढ़ने पढ़ेंगे एल सी एम और एच सी एफ से रिलेटेड।
हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम H C F और एल सी एम से रिलेटेड कुछ प्रॉपर्टीज पढ़ने वाले हैं ना। तो पहली प्रॉपर्टी है the H C F of given number. The H C F of given number is not greater than any of the number. तो जो हमारा H C F होता है वो कभी उन नंबर से बड़ा नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास कोई दो नंबर है ए और बी, अब उन्हें मुझे इनका H C F निकालना है, है ना। इनका H C F क्या आया, सी। तो ये जो सी है हमारा, ये क्या होगा हमेशा, ये जो सी है हमारा ये हमेशा इनसे less less than equal to होगा। C would be always less than equal to A B, है ना। आ, क्यों, इसका कारण क्या है? क्योंकि इसका कारण इसके नाम में ही छुपा हुआ है। जैसे कि H C F की फुल फॉर्म क्या होती है, highest common factor. H C F की फुल फॉर्म होती है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। और हम जानते हैं कोई भी नंबर हो उसका फैक्टर जो होता है, उसका फैक्टर होता है वो कभी उससे बड़ा नहीं हो सकता। तो ए और बी का आ, कोई आ, और ये जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है ये भी तो एक तरह का फैक्टर ही है, ये एक स्पेशल टाइप का फैक्टर है। तो ये भी क्या होगा, कभी इन नंबरों से कभी क्या नहीं होगा, बड़ा नहीं होगा, हमेशा ये छोटा ही होगा। अच्छा, अब आ जाते हैं अगली प्रॉपर्टी पर, वो क्या है, the L C M of given number is not less than any of the given number. ठीक है, तो जैसे कि ए और बी मेरे दो नंबर है और उनका एल सी एम क्या है, सी। तो इस प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग जो सी जो है वो हमेशा क्या होगा, greater than equal to A और बी, मतलब वो इससे कभी छोटा नहीं हो सकता। इसका इसका रीजन क्या है, इसका रीजन इसके नाम में ही छुपा हुआ है। इसकी एल सी एम की फुल फॉर्म क्या होती है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। तो एल सी एम क्या होता है, एक तरह का मल्टीपल ही तो होता है। और हम जानते हैं किसी भी नंबर का जो मल्टीपल है वो उससे कभी छोटा नहीं हो सकता, वो हमेशा उसके ग्रेटर देन इक्वल टू होता है। ठीक है, तो सी, जो हमारे ये एल सी एम सी आया है ये भी तो एक तरह का स्पेशल मल्टीपल ही तो है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल एक तरह का स्पेशल मल्टीपल है। तो ये नंबर भी क्या होगा, इससे हमेशा ग्रेटर देन इक्वल टू। अब आ जाते हैं हम अगली प्रॉपर्टी पर, वो क्या है, H C F of two coprime number is one, है ना। H C F of two coprime number is one, दो कोप्राइम नंबर का जो एच सी एफ होता है वो क्या होता है, वन। तो ये स्टेटमेंट तो है, हाँ, आपके समझ में आ ही गई होगी। क्यों? क्योंकि कोप्राइम नंबर्स की डेफिनेशन ही क्या होती है आ, कि no other no other common factor common factor ऐसे नंबर जिनके बीच में कोई भी no other common factor than one, है ना। तो एक के अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर ना हो, है ना। तो ऐसे नंबर को ऐसे नंबर को नंबर क्या होता है, कोप्राइम। तो अब एक के अलावा कोई कॉमन फैक्टर ही नहीं है तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या होगा, वन ही तो होगा। मतलब इकलौता कॉमन फैक्टर क्या है, वन। तो यही क्या होगा, हाईएस्ट, यही लोएस्ट, सब चीज यही होगा। तो एच सी एफ क्या होगा इनका, वन। अच्छा, अब आ जाते हैं लास्ट प्रॉपर्टी पर, ये क्या है, L C M of two or more coprime number is equal to their product. तो दो या दो से ज्यादा कोप्राइम नंबर्स का जो एल सी एम होता है वो क्या होता है, उनके प्रोडक्ट के बराबर। तो दो कोप्राइम नंबर है तो उनका जो एल सी एम है वो हमेशा क्या होगा, आ, उनके दोनों का मल्टीपल। जैसे कि दो और तीन है, अब ये दोनों क्या है, ये क्या है, कोप्राइम है।
तो इनका एल सी एम क्या होगा? इनका एल सी एम होगा two into three equal to six. Six जो है ये क्या होगा इनका least common multiple. For example fourteen और थर्टी थ्री है, ये दो नंबर क्या है, को प्राइम है, है ना। अब इनका जो एल सी एम होगा वो क्या होगा, फोर्टीन इंटू थर्टी थ्री, है ना, और ये क्या आएगा फोर सिक्सटी टू, ठीक है। ये क्या आएगा इनका एल सी एम। आ, तो ये होगी लास्ट प्रॉपर्टी हमारी। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम आ, ऐसी ही कुछ और प्रॉपर्टीज पढ़ने पढ़ेंगे एल सी एम और एच सी एफ से रिलेटेड। हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम एच सी एफ और एल सी एम से रिलेटेड कुछ प्रॉपर्टीज पढ़ने वाले हैं ना। तो पहली प्रॉपर्टी है the H C F of given number. The H C F of given number is not greater than any of the number. जो जो हमारा एच सी एफ होता है वो कभी उन नंबर से बड़ा नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास कोई दो नंबर है ए और बी, अब उन्हें मुझे इनका एच सी एफ निकालना है, है ना। इनका एच सी एफ क्या आया, सी। तो ये जो सी है हमारा, ये क्या होगा हमेशा, ये जो सी है हमारा ये हमेशा इनसे less less than equal to होगा। C would be always less than equal to A B, है ना। आ, क्यों, इसका कारण क्या है? क्योंकि इसका कारण इसके नाम में ही छुपा हुआ है। जैसे कि एच सी एफ की फुल फॉर्म क्या होती है, highest common factor. H C F की फुल फॉर्म होती है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। और हम जानते हैं कोई भी नंबर हो उसका फैक्टर जो होता है, उसका फैक्टर होता है वो कभी उससे बड़ा नहीं हो सकता। तो ए और बी का आ, कोई आ, और ये जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है ये भी तो एक तरह का फैक्टर ही है, ये एक स्पेशल टाइप का फैक्टर है। तो ये भी क्या होगा, कभी इन नंबरों से कभी क्या नहीं होगा, बड़ा नहीं होगा, हमेशा ये छोटा ही होगा। अच्छा, अब आ जाते हैं अगली प्रॉपर्टी पर, वो क्या है, the L C M of given number is not less than any of the given number, ठीक है। तो जैसे कि ए और बी मेरे दो नंबर है और उनका एल सी एम क्या है, सी। तो इस प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग जो सी जो है वो हमेशा क्या होगा, greater than equal to A और बी, मतलब वो इससे कभी छोटा नहीं हो सकता। इसका इसका रीजन क्या है, इसका रीजन इसके नाम में ही छुपा हुआ है। इसकी एल सी एम की फुल फॉर्म क्या होती है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। तो एल सी एम क्या होता है, एक तरह का मल्टीपल ही तो होता है। और हम जानते हैं किसी भी नंबर का जो मल्टीपल है वो उससे कभी छोटा नहीं हो सकता, वो हमेशा उसके ग्रेटर देन इक्वल टू होता है, ठीक है। तो सी, जो हमारे ये एल सी एम सी आया है ये भी तो एक तरह का स्पेशल मल्टीपल ही तो है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल एक तरह का स्पेशल मल्टीपल है। तो ये नंबर भी क्या होगा, इससे हमेशा ग्रेटर देन इक्वल टू। अब आ जाते हैं हम अगली प्रॉपर्टी पर, वो क्या है, H C F of two co prime number is one, है ना। H C F of two co prime number is one, दो को प्राइम नंबर का जो एच सी एफ होता है वो क्या होता है, वन। तो ये स्टेटमेंट तो है, हाँ, आपके समझ में आ ही गई होगी। क्यों? क्योंकि को प्राइम नंबर्स की डेफिनेशन ही क्या होती है आ, कि no other no other common factor कॉमन फैक्टर ऐसे नंबर जिनके बीच में कोई भी no other common factor than one है ना, तो एक के अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर ना हो, है ना। तो ऐसे नंबर को ऐसे नंबर को नंबर क्या होता है, कोप्राइम। तो अब एक के अलावा कोई कॉमन फैक्टर ही नहीं है तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या होगा, वन ही तो होगा। मतलब इकलौता कॉमन फैक्टर क्या है, वन। तो यही क्या होगा, हाईएस्ट, यही लोएस्ट, सब चीज यही होगा। तो H C F क्या होगा इनका, वन। अच्छा, अब आ जाते हैं लास्ट प्रॉपर्टी पर। ये क्या है, L C M of two or more coprime number is equal to their product. तो दो या दो से ज्यादा कोप्राइम नंबर्स का जो एल सी एम होता है वो क्या होता है, उनके प्रोडक्ट के बराबर। तो दो कोप्राइम नंबर है तो उनका जो एल सी एम है वो हमेशा क्या होगा, आ, उनके दोनों का मल्टीपल। जैसे कि दो और तीन है, अब ये दोनों क्या है, ये क्या है, कोप्राइम है, तो इनका एल सी एम क्या होगा, इनका एल सी एम होगा two into three equal to six. Six जो है ये क्या होगा इनका least common multiple. For example fourteen और थर्टी थ्री है, ये दो नंबर क्या है, कोप्राइम है, है ना। अब इनका जो एल सी एम होगा वो क्या होगा, फोर्टीन इंटू थर्टी थ्री, है ना, और ये क्या आएगा फोर सिक्सटी टू, ठीक है। ये क्या आएगा इनका एल सी एम। आ, तो ये होगी लास्ट प्रॉपर्टी हमारी। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम आ, ऐसी ही कुछ और प्रॉपर्टीज पढ़ने पढ़ेंगे एल सी एम और H C F से रिलेटेड। हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम H C F और एल सी एम से रिलेटेड कुछ प्रॉपर्टीज पढ़ने वाले हैं ना। तो पहली प्रॉपर्टी है